Hello friends, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk Channel, जिस पर आज मैं review करने वाला हूं netflix पर रिलीज हुई फिल्म Spiderhead को, जिस फिल्म का ज्यादा नाम तो फिल्म के लीड क्रिस हेम्सवर्थ की ही वजह से है। बाकी बची कुची कसर फिल्म के डायरेक्टर जोसेफ कॉन्स्किंसी से पूरी हो जाती है, जिन्होंने इस साल की काफी बेहतरीन फिल्म टॉप गन मैवरिक भी बनाई है। ऐसे में उम्मीद तो लगाकर रखनी ही चाहिए, जिसके पहले ही ट्रेलर को देखकर मेरी उम्मीद इस फिल्म से हिसाब से बहुत ही ज्यादा कम थी और मेरी उसी उम्मीद पर यह फिल्म बिल्कुल खरी उतरी है। लेकिन ऐसा नहीं कि ये फिल्म पूरी तरीके से बुरी है, बल्कि आप इस फिल्म का मजा टुकड़ों में उठा सकते हो, खास करके फिल्म के फर्स्ट हाफ में, जिसकी शुरुआत बहुत ही अच्छी तरीके से की गई थी, बट अनफॉर्चुनेट ये फिल्म आगे जाकर स्टोरी के हिसाब से थोड़ी फ्लैट हो गई है। और ऑब्वियसली इस बारे में इंट्रो के बाद ही बात करेंगे, जिसकी अब सबसे पहले कहानी की बात करें तो ये कहानी क्रिस हेम्सवर्थ के कैरेक्टर स्टीव और जेफ और रेचल के कैरेक्टर पर भी फोकस करती है, जिन कैरेक्टर का रोल इस फिल्म में माइल्स टाइलर और जॉन री ने प्ले किया है, जो अपने रोल में बस ठीक ठाक से है, क्योंकि उनका कैरेक्टर बाकी दूसरे कैरेक्टर्स की तरह Spiderhead के बेस में एक ट्रायल के सब्जेक्ट के तौर पर दिखाए गए हैं, जिन्हें सजा तो एज अ प्रिजनर दी गई थी, लेकिन क्रिस हेम्सवर्थ के कैरेक्टर स्टीव के चलते उन्हें Spiderhead के प्रोग्राम का हिस्सा बना दिया गया, जहां पर सभी सब्जेक्ट के ड्रग्स के ट्रायल को टेस्ट किया जाता है, जिनके इंचार्ज ऑब्वियसली स्टीव ही है, जो अपनी दुनिया की बदलने वाली सोच को लेकर अपने इस ट्रायल में पूरी तरीके से पास होते भी है या नहीं, और क्या वो सब्जेक्ट यानी कि वो जितने भी प्रिजन वहां पर Spiderhead के बेस में है वो उनकी बात कितनी सुनते हैं कितनी नहीं, ये फिल्म उन्हीं सारी की सारी चीजों पर फोकस करती है। बेसिकली ड्रग का एंगल भी फिल्म में डाला गया है, लेकिन उस पर ज्यादा फोकस बिल्कुल भी ना करते हुए ये फिल्म बस अपनी ही स्टोरी लाइन में चल रही थी, जिसके लिए तकरीबन आपको डेढ़ घंटे देने होते हैं, जो अब आपको इस फिल्म पर देने भी चाहिए या नहीं। चलिए उन डिटेल्स पर बात करते हैं, जिससे पहले हर बार की तरह बनेगी मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट, जो की है इस चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो इंट्रो के पहले ही मैंने ये बात क्लियर कर दी है कि ये एक बहुत ही सिंपल सी स्टोरी की फिल्म है, जो कुछ भी ज्यादा ना प्रेजेंट करते हुए बस आपके टाइम को ही पास करवाती है। लेकिन अगर आप इसी सब्जेक्ट पर बहुत ही अच्छे कंटेंट को देखना चाहते हो तो मेरे ख्याल से netflix पर ही आपको मेनियक नाम की सीरीज मिल जाएगी, जो इन पूरी की पूरी सिचुएशंस को बहुत ही अच्छी तरीके से हैंडल करते हुए काफी अच्छी स्टोरी देती है, जो कि फिर से मैं कहूंगा कि अनफॉर्चुनेट इस फिल्म की शुरुआत में थी, लेकिन बाद में वो सारी की सारी चीजें पूरी तरीके से फ्लैट पड़ती गई, जिस कारण से ये पूरी की पूरी फिल्म ही प्रिडिक्टेबल बन गई। यानी कि शुरुआत तो काफी अच्छी हुई थी, लेकिन आगे की सारी की सारी स्टोरी को आप खुद ही गेस कर लेते हो कि आगे फिल्म में क्या होगा, यहाँ तक कि फिल्म के एंड को भी। क्योंकि जब भी क्रिस हेम्सवर्थ के कैरेक्टर को ऐसे किसी नेगेटिव शेड्स में दिखाया जाता है तो उनके कैरेक्टर को लेकर हॉलीवुड की हिस्ट्री है क्या होता है ये बात मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। बाकी यहाँ बात करें परफॉर्मेंस वाइज तो सभी एक्टर्स की परफॉर्मेंस ठीक ठाक सी है, जिनमें ज्यादातर तो टाइम फिल्म के तीन ही कैरेक्टर्स को दिया गया है, बाकी दूसरे किसी भी कैरेक्टर्स को नहीं, जो एक्चुअल में इस ट्रायल का हिस्सा थे, लेकिन उनकी किसी भी स्टोरी को ना एक्सप्लोर करते हुए ये फिल्म फिल्म के तीन लीड कैरेक्टर्स को भी कुछ खास ज्यादा अच्छा ट्रीटमेंट बिल्कुल भी नहीं देती, जिस कारण से उनके साथ फिल्म में जो कुछ भी होगा उससे आपको कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपका पूरा का पूरा फोकस इसी पॉइंट पर रहता है कि फिल्म को इतनी अच्छी स्टार्ट के बाद किस एंड पर ले जाकर रखा जाएगा।
जिसमें तो ये फिल्म आपको डिसअपॉइंट ही करती है, वो भी कुछ खास ज्यादा बिल्कुल भी ना दिखाकर, क्योंकि जब दिखाने की बात आती है यानी राज पर से पर्दे उठाने की, तब ये फिल्म अपना एंड कर कर आपसे यही कहती है कि फिल्म की कहानी बस यहीं तक थी, बाकी का आप खुद गेस कर लो। जो सच में ऐसी फिल्मों को लेकर बहुत ही ज्यादा बचकाना लगता है, लेकिन अब जो है उसे तो बदला नहीं जा सकता। लेकिन मैं फिर भी कहूंगा कि अगर आपके पास खाली समय है तो इस फिल्म को एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा, क्योंकि फिल्म netflix पर हिंदी में भी अवेलेबल है, जिसकी शुरुआत की हिंदी डबिंग मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई है, लेकिन बाकी पोर्शन में फिल्म की हिंदी डबिंग को ठीक रखा गया है। और इसके अलावा फिल्म फैमिली के साथ बैठकर देखने जैसी बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत ही माइनर से सेक्स सीन्स को डाला गया है। उसके बाद अब फिल्म की बाकी दूसरी चीजों की बात करें तो फिल्म का डायरेक्शन काफी ज्यादा अच्छा है, क्योंकि इस तरीके की फिल्मों को जब netflix फंड करता है तो उनकी तरफ से पैसों की कोई भी कमी नहीं रखी जाती, इसलिए फिल्म के विजुअल, फोटो, कलर करेक्शन और सिनेमेटोग्राफी भी अच्छी है, जिसमें बीजीएम ने भी अपना ठीक ठाक सा काम किया है और हाँ फिल्म के एडिटर ने भी। और अगर मैं खुलकर कहूँ तो वो एडिटर का ही कमाल है, जिस कारण से आप इस पूरी फिल्म को झेल लेते हो, वो भी ऐसी सिंपल सी स्टोरी के साथ, तो बात बिल्कुल भी गलत नहीं होगी, क्योंकि अक्सर कर कर ऐसे टॉपिक पर बनी हुई फिल्में बीच बीच में आपको बोर करती है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा ये फिल्म आपको उसका बिल्कुल भी मौका नहीं देगी, क्योंकि तब तक फिल्म खत्म हो जाती है, वो भी काफी बचकाने एंड के साथ। जिनसे हटकर अब सीधे आ जाते हैं इस फिल्म की रेटिंग्स पर, जिनमें अगर मैं बात करूँ फिल्म के एक्शन की तो उसके लिए पांच में से एक स्टार बिल्कुल ठीक रहेंगे, जो इस फिल्म में है तो सही लेकिन सिर्फ नाम के बराबर। उसके बाद बात रही फिल्म की कॉमेडी और सस्पेंस की, तो वो दोनों ही कैटेगरी पांच में से जीरो स्टार डिजर्व करेगी। हालांकि फिल्म के सस्पेंस कुछ लोगों के लिए काम कर जाएंगे तो कुछ लोगों के लिए बिल्कुल भी नहीं, खास करके मेरे जैसे के लिए, क्योंकि फिल्म की कहानी के बीस मिनट के बाद मैंने ये गेस कर लिया था कि फिल्म का एंड किस तरीके का होगा, और जैसे कि मैंने कहा एग्जैक्ट ये फिल्म उसी मोड़ पर जाकर खत्म हुई है। उसके बाद बात करें फिल्म के ड्रामा की, तो कंटेंट अच्छा था, जिसके चलते मैं इस फिल्म को पांच में से तीन स्टार की रेटिंग इस कैटेगरी में दूंगा, वो भी सिर्फ और सिर्फ फिल्म की कहानी के लिए नहीं बल्कि बाकी दूसरी और चीजों को भी ध्यान में रखकर, जिस बारे में मैं इस वीडियो में बात कर चुका हूँ। उसके बाद बात करें फिल्म के हॉरर और थ्रिल की, तो हॉरर फिल्म में है नहीं और थ्रिल का एक छोटा सा पोर्शन फिल्म में आपको ग्रिप करता है, जिस कारण से ये रेटिंग पांच में से आधे स्टार डिजर्व करती है। बाकी बात करें मास ऑडियंस की, तो उनकी नजर में ये काफी हल्की फुल्की सी फिल्म रहेगी, यानी कि बस सिंपल सी टाइम पास, जिसके चलते मास ऑडियंस इस फिल्म को बी की कैटेगरी में रखेंगे। बाकी क्रिटिक्स की राय इस फिल्म को लेकर बिल्कुल मास ऑडियंस जैसी ही है, यानी कि रेटिंग बी की बनती है, जिनसे हटकर मैं इस फिल्म को बी माइनस की कैटेगरी में रखूंगा, जिसका अच्छा खासा रीजन मैंने इस वीडियो में आपको बहुत ही अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर दिया है। जिन सभी को लेकर अब आपकी क्या राय बनती है वो आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं, क्योंकि अब वक्त है मेरी तरफ से इस वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। मैं हूं अजीज, आप देख रहे थे movies talk Channel, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। बाकी अब मैं मिलूंगा जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में किसी और फिल्म या फिर किसी और सीरीज के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को भी इंजॉय कीजिए और टिल then bye.